आज के इस वीडियो लेक्चर में आपको मैं बताने वाला हूं सी प्रोग्रामिंग में दो इंपॉर्टेंट स्ट्रिंग functions. बहुत सारे functions आपने किया और आपने उसको अपने प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट भी किया, अप्लाई भी किया, बट दो ऐसे functions हैं जो अगर आप नहीं जानते हैं तो आपके लिए वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसको अपने प्रोग्राम में यूज़ कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप सी में प्रोग्रामिंग करते हैं जिसमें आप स्ट्रिंग का यूज़ करते हैं, ठीक है, स्ट्रिंग को लेते हैं, तो स्ट्रिंग को लेने का तरीका जो है अगर आप देखेंगे तो आपको ये आपको मालूम होगा कि कैरेक्टर एरे क्या होता है। कैरेक्टर एरे ही होता है सी में, जिसको हम क्या कहते हैं, स्ट्रिंग कहते हैं। जिस तरीके से आप एरे को डिफाइन करते हैं उसी तरीके से यहाँ पे स्ट्रिंग को डिफाइन करने के लिए आपको कैरेक्टर कैर लिखना पड़ता है और एक वेरिएबल लिखना पड़ता है। सपोज हमने एक वेरिएबल एस टी आर लिखा और फिर आपको साइज़ डिफाइन करना पड़ता है, ठीक है। सपोज हमने यहाँ पे ले लिया ट्वेंटी, तो चूंकि हमको यूज़र से लेना है, यूज़र से स्ट्रिंग लेना है, तो इस तरीके से डिफाइन किया जाता जाता है और आप डिफाइन करेंगे। उसके बाद आप प्रोग्राम में क्या करते हैं, printf करते हैं इन इंटर स्ट्रिंग, ठीक है, ये आप करते हैं। उसके बाद आप स्कैन एफ करते हैं, ठीक है, स्कैन एफ करते हैं, स्कैन एफ करते हैं परसेंट एस और फिर यहाँ पे एस टी आर, ये आपका नॉर्मल यूज़ होता है। बट स्कैन एफ के साथ प्रॉब्लम क्या है, अगर आप स्ट्रिंग का प्रोग्राम कर रहे हैं कि सपोज आप एक कैरेक्टर से ज़्यादा ले सकते हैं, ठीक है ना। जैसे आप यहाँ लिखते हैं हेलो how are you, तो यहाँ पे एक वर्ड से ज़्यादा वर्ड हो गया, ठीक है ना, how are you. So this is not possible by using the scanf. Scanf का यूज़ करके ये पॉसिबल नहीं कि पूरा का पूरा आप स्ट्रिंग जो है ले सकते हैं। तो पूरा का पूरा स्ट्रिंग को लेने के लिए फिर आपको जो पहला फंक्शन आपको पढ़ना होगा वो है आपका gets. क्या फंक्शन है, gets. और प्रिंट तो कर सकते हैं, नो डाउट printf का यूज़ करके हम प्रिंट कर सकते हैं, बट gets के साथ साथ आज के वीडियो में आप puts भी सीख लीजिए ताकि पूरे का पूरा लाइन को आप प्रिंट कर लीजिए जहाँ पे आप चाहें, जिस जगह से जिस जगह पे आप प्रोग्राम के किसी भी लाइन पे आप रखना चाहें वहाँ पे रख के इसको एक्सेस कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। तो दो फंक्शन आप पढ़ेंगे, gets एंड दूसरा puts. तो gets हुआ क्या, gets is an inbuilt function which is used to store a line of string, यानी मोर देन वन वर्ड्स, एक से ज़्यादा वर्ड का यूज़ करके यू अगर आप एक्सेप्ट करना कराना चाहते हैं, रीड कराना चाहते हैं अपने प्रोग्राम में, तो आपको फिर gets का यूज़ करना पड़ेगा। स्कैनएफ से क्या होता है, जैसे एक वर्ड लेते हैं और फिर इसको ब्लैंक स्पेस मिलता है तो ये फिर टर्मिनेट हो जाता है, स्कैनएफ फिर उसको एक्सेस नहीं कर पाता। लेकिन gets क्या करता है, वाइट स्पेस को भी आपको यहाँ पे अलाउ करेगा। वाइट स्पेस आप जहाँ जहाँ ब्लैंक स्पेस दीजिएगा वो भी अलाउ करेगा और आप फिर अपने प्रोग्राम में इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। तो है इंटरेस्टिंग है ये, आप इसको जितना आप अप्लाई करेंगे, जितना इम्प्लीमेंट करेंगे, आपका प्रोग्राम उतना ही एफिशिएंट बनेगा, ठीक है। तो ज़्यादा आपका कंसेप्ट क्लियर कब होगा, जब आपको हम प्रोग्रामिंग करके दिखाएंगे। तो चलिए आपको हम ले चलते हैं प्रोग्रामिंग के एडिटर पे।
अब आप टर्बो सी के एडिटर पे हैं, हमने दो हेडर फाइल्स ऑलरेडी इंक्लूड कर चुके हैं पहले ही, और वर्ड मेन से प्रोग्राम शुरू होता है। अब यहाँ पे हमको सबसे पहले क्या करना है, आप ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हमको एक वेरिएबल डिफाइन करना है जिसको हम कैरेक्टर एरे कहेंगे। तो कैर लिखेंगे, एस टी आर, कुछ भी नाम दे सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पर आप कोई भी नाम दे सकते हैं, एस टी आर, स्ट्रिंग दे सकते हैं, किसी का नेम वन दे सकते हैं, जो भी चाहे आप दे सकते हैं। और साइज़ को आप यहाँ ज़रूर डाल दें, जो साइज़ आपको लेना है। ये हो गया। एक हम फंक्शन यहाँ पे डाल देते हैं C L C L R S C R. ये तो आप अच्छे से फैमिलियर हैं, टर्बो सी का यूज़ करते हैं तो इसको डालना, वरना दूसरे एडिटर में इसकी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो क्लियर स्क्रीन हो गया। अब यहाँ पे हम प्रिंट करते हैं। बहुत ज़्यादा लंबा कोडिंग नहीं करेंगे, आपको समझाने के लिए मैं आ, बहुत कम लाइन का कोड यहाँ पे टाइप करूँगा। इंटर स्ट्रिंग, ये मैसेज जाएगा वहाँ पे, और यहाँ पे मैं टैब दे देता हूँ ताकि अच्छा क्लियर दिखे। अब चूंकि gets का बताना है तो उसके पहले मैं आपको स्कैन एफ करके दिखा देता हूँ। स्कैन एफ में क्या डिमेरिट हो सकता है स्ट्रिंग के साथ, उसको करके दिखाता हूँ। तो परसेंटेज हो गया यहाँ पे, एम परसेंट तो लिया नहीं जाता है स्ट्रिंग में, आपको पहले से मालूम होना चाहिए ये चीज़ें। स्ट्रिंग हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया, printf, printf, और यहाँ पे मैं मैसेज डाल देता हूँ स्लैश एन स्लैश टी, और यहाँ पे मैं मैसेज करता हूँ you entered, you entered. यहाँ से मैं इसको इस तरीके से किया परसेंट एस और यहाँ पे स्लैश टी। ये सब फॉर्मेट करने के लिए, अच्छा दिखने के लिए हमने स्लैश टी यहाँ स्लैश एन, वरना इसकी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और जिसमें आपका वैल्यू एस टी आर में आ रहा है, इसको हमने यहाँ प्रिंट कर दिया। देखें आपने एस टी आर में यहाँ एक्सेप्ट कराया है, उसके बाद एस टी आर को प्रिंट किया। अभी हम gets का यूज़ नहीं कर रहे हैं, पहले आपको हम, हम समझा देते हैं कि अगर आप स्कैन एफ यूज़ करते हैं तो प्रॉब्लम कहाँ पे होता है। अब देखें यहाँ पे कोई एरर है, नज़र तो नहीं आ रहा, बट कंपाइल करने से पता चल जाएगा। तो कंट्रोल एफ नाइन करते हैं, यहाँ पे एक भी एरर नहीं आया, डायरेक्टली डायरेक्ट रन हो गया। तो सबसे पहला मैसेज आपके स्क्रीन के सामने आप देखें इंटर स्ट्रिंग। तो सपोज मैं यहाँ पे डालता हूँ हेलो, कोई इशू नहीं हुआ, हेलो प्रिंट हो गया। बट हमारा जो ऑब्जेक्टिव था, हम जो चाह रहे थे कि एक लाइन इंटर हो, जब तक हम इंटर प्रेस नहीं करें तब तक ये एक्सेप्ट करता जाए, यानी एक वर्ड, दो वर्ड, तीन वर्ड ये होता जाए। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। वंस अगेन हम यहाँ पे रन रन करते हैं। अब मैं लिखता हूँ you are, मैं कुछ यहाँ पे टेक्स्ट लिखता हूँ, you are a student, मैंने यहाँ लिखा। तो कितने वर्ड हो गए यहाँ पे, यानी कितना ब्लैंक स्पेस हो गया। आप देखिए कौन कीजिए ब्लैंक स्पेस वन, you के बाद एक है, आर के बाद एक है, ए के बाद एक है। अब हम यहाँ इंटर प्रेस करते हैं तो अब आप देखें स्कैन एफ से क्या डिमेरिट हुआ। पहला वर्ड का वो लिया और उसको प्रिंट कर दिया, और ब्लैंक स्पेस जैसे स्कैन एफ को मिलता है वो उसको टर्मिनेट कर देता है, टर्मिनेट कर देता है, वो एक्सेप्ट करेगा ही नहीं।
तो जब आपको इस टाइप का प्रॉब्लम बनाना हो, इस टाइप का प्रोग्राम बनाना हो जहाँ पे आपको एक लाइन को एक्सेप्ट कराना हो, तो फिर आप स्कैनएफ वहाँ पे यूज़ नहीं कीजिएगा, आप वहाँ पे क्या यूज़ कीजिएगा, gets यूज़ कीजिएगा, ठीक है। अभी हमने आपको बताया gets क्या करता है, एक इनबिल्ट फंक्शन है जो पूरा का पूरा लाइन एक्सेप्ट करता है। तो आपने कुछ नहीं करना है, यहाँ पे स्कैनएफ को यहाँ से हटा देना है। स्कैनएफ यहाँ से हट गया और यहाँ पे हम डायरेक्टली इसकी सिंटैक्स क्या है, एस टी आर और नहीं सॉरी gets, gets हमने लिखा यहाँ पे, इसको ब्रैकेट ओपन किया और ये इस तरीके से हो गया। तो इसमें कोई यहाँ पे जो है कंट्रोल स्ट्रिंग नहीं, यानी कि परसेंटेज वगैरह नहीं डाला जाएगा। gets में डायरेक्टली आप gets लीजिए और जिसमें आपका जो आप वेरिएबल डिफाइन किए हैं, जिसमें आप लेना चाहते हैं, उसी को यहाँ पे डाल दीजिए। ओके, अब यहाँ यहाँ पे हम कंपाइल करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई एरर नहीं है। यहाँ पे अब मैं डालता हूँ you are you are a student, मैं यहाँ पे लिया, ठीक है ना। अब इसको इंटरप्रेस करते हैं, तब आपके सामने इसका output आप देखिए। तो है ना इंटरेस्टिंग, आपको मज़ा आ गया होगा। अगर आप फर्स्ट टाइम आप देख रहे हो, अगर आप ऑलरेडी जान रहे हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप नहीं जान रहे, आपने फर्स्ट टाइम देखा, तो डेफिनेटली आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा और आपने बिल्कुल नया चीज़ सीखा कि कैसे पूरा का पूरा लाइन को एक्सेप्ट कराया जाता है और कैसे उसको प्रिंट कराया जाता है। तो ये हो गया आपका gets का यूज़ करके। एक और यहाँ पे हम रन करके एक और एग्जाम्पल डालते हैं, right. You are you are learning C by prof M. तो देखिए सारा का सारा यहाँ पे प्रिंट हो गया। ओके, अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पे gets, अब यहाँ देखिए printf के साथ कोई इशू नहीं है, printf के साथ आप कुछ भी प्रिंट कीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता। बट हमने आपको दो फंक्शन के बारे में बताया था कि आपको हम दो फंक्शन बताने वाले हैं। gets तो ऑलरेडी हम बता दिए, अब printf ना देके हम डायरेक्टली यहाँ पे क्या प्रिंट करना चाहते हैं, सिंपल यहाँ पे इस तरीके से नीचे आते हैं। अच्छा वो तो ठीक था ही, printf यहाँ पे मैं किस तरीके से करता हूँ, slash T your string your string sorry your string is, इस तरीके से हमने यहाँ पे किया और स्लैश टी दे दिया हमने, और फिर इसको बंद करके स्लैश। अब हमको क्या करना, puts का यूज़ करना है, puts लिखा और एस टी आर में हम यहाँ पे डाल दिए। अब देखते हैं क्या होता है। कंट्रोल एफ नाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। I am a professor मैं यहाँ पे टाइप किया हमने, ठीक है, I am a professor. यहाँ पे देखें your string is I am a professor. तो अब आप फोकस कीजिए यहाँ पे puts के अंदर हमने क्या डाला, एस टी आर।
तो पुट से पूरा लाइन भी प्रिंट कर सकते हैं, एक वर्ड भी प्रिंट कर सकते हैं और printf से भी सारा चीज़ प्रिंट कर सकते हैं। तो एक जब आप प्रोग्राम बनाएंगे, एक से ज़्यादा प्रोग्राम बनाएंगे, तो आपका कोई भी फंक्शन कहीं पर भी यूज़ किया जा सकता है, कोई भी फंक्शन आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो जितना आसान हो, जितना ईजी हो, उतना आप उसको आप यूज़ करेंगे। तो डेफिनेटली आप अगर puts यूज़ ज़्यादा नहीं करते हैं, printf use करते हैं, तो printf में क्या है कि आपको परसेंटेज वगैरह लगाना पड़ेगा, puts में इसकी कोई टेंशन नहीं है, आराम से डायरेक्टली आप वेरिएबल यहाँ पर डाल दें, वो प्रिंट हो जाएगा। बट gets का यूज़ आप आप बहुत ज़्यादा करेंगे, क्योंकि आपको पूरा लाइन का लाइन एक्सेप्ट कराना है, तो gets का वहाँ पे यूज़ करूँगा। I hope कि आपको समझ में आया gets क्या होता है, puts क्या होता है। आप खूब पढ़िए, समझिए, दूसरों को शेयर कीजिए। फर्स्ट टाइम हमारा चैनल देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you very much.